हाँ तो भाई स्वागत है अपनी जनता के एक और नए पॉड़कास्ट में तो भाई जैसे कि हमारी जनता अकल्ट साइंस के पॉड़कास्ट को इतना प्यार देती है अस्टलोजी का पॉड़कास्ट हो निमरोलोजी का हो वास्तू एक्सपर्ट का हो तो आज हम फिर से डिमांड के साथ लेकर आगए है शुबम भाई को यह एक बहुत ही मशूर एस्टलोजर है वास्तू एक्सपर्ट है कमर्शल और रिजिदेंशल वास्तू में इनका बहुत बढ़िया हाथ है तो भाई स्वागत है आपका हमारे एपिसोड में नए पॉड़कास्ट में आप अपने पैरनॉर्मल किस से जरूर परताते हैं जो वास्तू विजिट पर उनके साथ होते तो भाई इस बार कुछ है हमारी ओडियन्स के लिए बढ़िया सा रिसेंट कही है दो तीन है बढ़िया इस पर करते है अपन कोई आसपास का है नौईडा दिल्ली कही है दो दो दिल मेरे ख्याल से जो की मेरे क्लाइंट से मतलब जो सिच्वेशन समझ आ जा जाता है कि कौन किस सिच्वेशन में तो दिल्ली कही के से जगे का नाम नहीं नहीं लूंगा एक गलती से ले लिया था तो वहां पर लोग फिर जमीन कर ने के पूच रहे हैं तो एनिवेस जगे का मैंने पूरा ब्रोशर वगर बताया तो बोले सर वह सब चोड़ी आप बस आ जाई है तो मैंने वही का कि अपॉइमेंट क्योंकि लेना पड़ता है बिना वो कर मतलब से इस अरुए नहीं बता रहा हूं बस तो उसके लिए फिर उनने बुक वगरा किया यर सिच्वेशन मै मैं मुहुर्थ के ही सबस्क्राइब कहुआ हूं प्यली बातो की ताइम के सबस्क्राइब को कि अपूर्ट को एको बीज बोने का समय बहुत सही रहता हूं गर आप सही वक्त पर बीज बौगे नॉमली भी अगर देखे तो उसमें अपशल अच्छी उपजाऊव गी तो मै मैं बाइप युझे जा चुका वोटल ऑगर चेंज वगर गया तो अग्या पर दिर्क लेक्ली विजिट पे गया तो अग्या तो अटोन लोग लेक्त लिए है और अग्या की जा चुका हूं वह नहीं आपाएगा अपर आपका घ्राथ शाहएं तो ले के जा रहे हैं बहुत अंदर कम से कम नहीं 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 हो के एकदम गयते अफिर वह लोग का घर आया तो घर में भी पूरा अंधिरा ना तो एंट्रीगेट वह नहीं चाहिए का वीडियो देखे होंगे कि एंट्र तो लाइट नहीं जल रही थी ना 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 यार कहीं वो कॉल नी में बताओंगा उसका आगया होंगा मैं थोड़ा प्रॉब्लम मेरे को फोन पर पता चल गया था बट मैं रिवर्ड बैक नहीं किया था हूने कुछ मैं बस देख रहा था कि वाकई में क्या है किया नहीं है तो अंदर लेकर लेकर वो मेरे को दो लोग लेने के लिए थे वहां वर थोड़ा समय को इंसक्यूर फील वा था कोई भी होता हूता आप अंदर गया गर भी पूरा अंदेर है मतलब या जस्ट उसिंग अग फ्लैशलाइट मैं मोबाइल का युसकर लेकर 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 पूरा कच्छा टाइप के अंदेरे में फर्स ताम तो मतलब दिखा ने पहला उस पे अंदर गया अंदर जाके वो लोग अगर नोड़ा बहुत बड़ा मतलब घर के अंदर भी गली टाइप के लेकर लेकर जा रहे है ना वो लोग एट दर टाइम हॉल पे सेंटर एडिया अल्मोस्त पहुत पहुचे तो जैसे ही पहुचे जैसे से में अंदर जा रहे हूं दो तीन लोग और आया पड़े है ना दो आदमी यहां दो चार आदमी अब सी टूबी वेरी ओनेस्ट थोड़ा सा इंसे क्योर फील होता ही है चाहे कि इतने बहुत कि आपर अकेले अंदेरा थरूम मुंबत्ती वगला जली हुई है जैसे मैं बैठा वहां से दर्वाजा लॉक हुई है मतब कर दिया इनसाने एक आदमी ने पता नहीं कौन था उनके फैमिले वाले होंगे दर्वाजा सीधे लॉक ठीक है कुछ नहीं होता है देखेंगे जो होगा उसके बा आपको ऐसे घुछत भी महसूस हो गया था कि कुछ युगा लटा है प्योज पहला जब कॉल आय था उनका मैं तभी फील हो गया था पट मैं यह काँगा कि जितना मुझे फील हुआ न उससे कई कुना जाता था बता रहा हूँ तो मैं बता हूँगा भी क्या फील हुआ उनके एक मदर थी, मतलब जो उनके मदर थी, उनके उपर मेजरली पैनॉमल चीज का इशू था, इशू ये था कि वो आई जैसे आप लोगों ने, मतलब हम टीवी वगर अपे नहीं देखते हैं, जैसे कि एकदम कोई बिमार इंसान बहुत जादा दुबला, मतलब एकदम लक आपके आने के कुछ ताम पहले ही लाइट चल दी यहां का भी लाइट नहीं जाते हैं, लिटरली वह इतना पॉज कॉलनी है कि I don't think so कि वहां लाइट जाती होगी, देली कही है, जाती भी को ते शायद डीजी जनरेटर सब रहता हैं बट उस दिन वह लाइट आई नहीं थ वह लोग बोले भी पहले भी जा चोगी बट पांच साथ मिनट के अंदर आ जाती है बट ठीक है मैं चीजे समझ आ रही थी मुझे बट गया तो at the time मैं उनकी मदर को देखना मतला बोलना नहीं चीए and for God से कैसा कुछ नहीं बट यार मतलब उनको देखके आप डर जाओगे मतलब एकदम दूबली पतली पूरा मतलब मूव अगरा पूरा अंदर है and she can't say anything to me वह बस में को देख रही है बैटके वह सामने मुबत्ती जला हुआ ऐसे करके बाल भी बिखरे वागेर ना नॉर्मली बाल वल उत्तर नोटिस हुआ नहीं अंधेरा भी था मुबत्ती में आंटी कैसे है ऐसे करके नॉर्मल बात की मिरसे कि घर का तकलीफ ठीक कर दो मैं ठीक है आप यहां पर उनसे बात भी नहीं किया जा रहा था मैं ठीक है इस वाइन गया बाहर गया तो मैं बेसिकली सिर्फ जमीन नी चत पे भी चेक करता हूँ क्योंकि वह बहुत इंपोर्ट बहुत कर दिख रहा है मेरे को यह बात करी हम लोग मैं थे मेरे क्लाइंट थे दोनों तीनों और वो लेडी थी वो लेडी उपर चड़के आ गई जो उनकी ममी जो मैं से बात करने के हालत में ली थी वो चच में चड़के आगी डारेकली अब किसी को भी एम्बैरेस फीलोत बट वो लेडी जो अचानाग उपर आ गए वो मुझे दो तीन एटेम्ट की है मेरे को धक्का देने का नॉर्मली मतलब जैसे कि नहीं बात करते करते बेटा ठीक कर दो ऐसे हलका हाथ से प्रेशर मार रही इस टैप का बट ठीक है वो रियाक्ट नहीं किया बट मुझे चीज़े समझ आ रही थी टेक्निकली यह था कि मैं बता रहा हूँ विच सुने होगे जानते होगे आप लग चुड़ायल विच्क्राफ्ट होता है लग से वो लेडी इतना ज्यादा विच्क्राफ्ट कर चुकी थी कि उनको अधरिया है चुड़ायल को एक्टिवेट करने झाले का रिच्ट्वाल्स होता है तो वो थीन अटें मुझे घर की इनरजी तने यहादा नेगेटिव हो गई थीए बैच थी कोई भी नेगेटिव चीज़े कभी नी चाहती आप उन्हें सही करने दो जैसे हमें पता चलता है, जैसे मुझे फोन कॉल पता चल गया था या वहां पर विजट करके में कोई संस ओ गया था वैसे उन्हें भी संस हो जाता है कोई तो चीज ठीक करने के लिए हो रहा है टेक्निकल ही देखे तो उनकी मदर नहीं थी उस वक्त के लिए क्योंकि वह एक डिसॉडर एक मेडिकल साइंस में देखा जाये तो तो ऐसा था था तो फिर मैं बीच पे चला गया एं देन से बात कि घर वाले सारे शॉक्ड़ाना की यह मतलब मम्मी कैसे उपर आ गए और वो बोलगी आचानक से जो इंसन क्यूंकि नीचे में उनकी वाई सुना था फीमेल जैसी वाईस थी उनकी वह उपर आने के बाद उनकी अवाज भारी हो गे जैसानी की डियोल टोन में बात करना के लेकि कुछ नहीं बदले का जो जह से चल रहा है वारी होई थी आवाज भारी यह नहीं हो पाए गाया, ऐसे कुछ नहीं ठीक कराना हमको जिसको लाया वापिस भेजो नहीं तो उनको भी गए तुम भी गए मतलब शी उस्टू से मी कि यार तुम अगर दुबारा यहां पर आए तो तुमको मैं मार दूंगी यह डिरेक्ली बोला उन्होंने, मैं बोला कि आप हो कॉन तो बोला कि उससे तुमको मतलब नहीं है बड़ जो चल रहा है वैसे चलने दो तो वो दूसरा चीज होता है वैसे बेसिकली महाशोबेक माला आता है रुदराक्ष माला उससे मैं तुरंद मैं लेके चलता हूं अपने साथ कुछ चीजे जो समझ आता है तो मैंने उनको बेटे को तुरंद बोला कि इसको ने वेयर करवाई और एक बर इसका पानी पिलवाई तो वो चीजों थोड़ी सी चीजे नूट्रलाइज रुई मैं यह नहीं कहूंगा पर क्योंकि उसको भी टाइम करने में थोड़ा टाइम लगता है बड़ एगेन मैं कुछ एक्टिविटी वहां पर कुछ रिच्वल किया वह वास्तू का पार्ट निये खर तो उससे मुझे उन्होंने उनकी वाकई में जो माताजी की हो सकता है सोल अक्टिवेट है तो उन्होंने का बहुत जादा तकलीव में और गल्ती मेरी है मैं एक्टिविटी वह लोग बहुत जादा वेल्दी फैमिली से हुआ करते थे एंड बीच में उनकी वेल्थने मतलब किसी को वह आ गया था कि उनके उपर ने ब्लैक मैजिक वगरा किया है तो लोंकी डाउन फॉल चालू हो गए तो उससे बचने के लिए इन्होंने कुछ चालू कि अब उस एक्टिविटी में यह इतना जादा इंडल जोगे इतना अदा इंडल जोगे कि अब उससे वह कंटिन्यू करें तो वह मुझे क्लियरली कहरी कि बेटा सॉरी मैं ऐस टाइप का मुझे माफ कर दो बट यह चीज को मैं नहीं कर सकती मैं इसको छोड़ना न लेकिन अगर मैं मरी सिचुएशन के साथ तो इस घर से किसी ना किसी को लेकर जाओंगी यह क्लिए जो जब आपने उद्राक्ष की माल है पहले इसके बाद बहुत हद तक जो उपर एकदम आ गई थी ना मतलब एकदम चड़वड के मतलब कहते हैं मेंटली इंसान का चेंज करती है किसी चीज को प्रवोक करोंगे मैं वहां पर अगर कुछ चीज ठीक करने के हो तो वह एनरजी प्रवोक होई है तो एक अचानक से चेंज है साथ है बट महाशुप रुद्राक्षमला जो था उसके मतलब बहुत शायद लोग सोचे इस चीज को कि मैं कहीं ना कहीं प तो पता था कि वह नहीं पहनेगी मेरे अधस सबसे पहली बात तो तो ने तो पहले जूट बोलकर पानी पिलाए गया था उसका क्योंकि अगर नॉमली बोलते को उन्होंने यह कर पानी पिलाए कि मतला बहुत थक गई हो उपर अगर अचानक चड़ गई तब यह ठीक हो नह पानी पिलो उसमें दवाई देके पिला रहे हैं तो वह पानी पी पानी पीने के बाद कुछ साथ से दस मिनट का टाइम मिनिमम लगा था उन्हें नुट्राइज रोना है अधरवाइस तुम जाओ में कुछ नहीं कराना है यह घर आज भी मेरा है और यहां से मैं किसी को ले पिटी के वाइप थी वहाँ पर वह दोनों एगरी किये थे बोलती कि सर जब रात में सब कोई सो जाते हैं तो साड़े बारा एक बज़े की करीडना उटके मम्मी जी जाती है शम्शान घाट शम्शान घाट जाकर वहां पर भस्म लगाती है अपने सर पे और जब हम घर पे मम्मी जी हमसे रोज यह कह रही है कि मुझे इंसानी खून पीना है तो यह उनके घर में चल रहा था प्रॉब्लम मेजर ली वही थी कि वह इतना अदा रिच्वल देखो कोई भी चीज ना लैड़ा सपोस कि आप नेगेटिव कोई भी चीज को अगर अगर अपने घर पे कर उतर ने ने कि तो ऩटियां आप रहते हैं वह इंसान रहते हैं कोई नहीं रहते हैं नहीं सन रहते हैं जो अपने आपको उस लेटीकल आइसा के और तो थी ना निंग तो वो चीज समझ आ जाता है तो उनके ओपर थी तो बेसिकली वहाँ पर प्रॉब्लम वहाँ आ जाती तो जमीन में मेजर प्रॉब्लम मैं हमेशा फोकस करता हूँ कि छीज़े ठीक कैसे किया जाए कि वहाँ पर कांट से अट आल कि वहाँ पर वास्तू का इशू था था वास्तू का इशू 30-40 परसंट था एं मैं सिर्व वास्तू करता नहीं हो बोलता बस हो कि हाटी के वास्तू है बट मेरे वास्तू आप लोग भी जान रहो कि वास्तू के अंदर मेरे बहुत से चीज़े रहती हैं एंतरमंत्र अभी पार आजाता था ait Shaun ला जय लाज वाकर अरधने निम्रलजी वकरा भी आजने डिना तरकिया ना आफ निचीजें सब्काइब बूरा शहीं है था गया तक अजो सारी चीज़ अल्रेडी रहती है हमारा काम ही रहते है कि बस इसको घर को सेंटर पे उसे नीचे हम दबा दे वो पूरी मतलब 40-50% इसको को ऐसी सौट आट कर देगा नाभी विदी कहते हैं उसको नाभी विदी एंशेंट नाम है उसका उसको ही दे को हर चीज ना एकॉर्डिंग टू मी वास्तू हो गया कुछ भी हो गया समय के साथ बदलते रहता है अब आप बैठे रहोगे कि हमें पुराने जमाने के वास्तू करना हमें इंशेंट वास्तू करना तो वह आज केट में पॉसिबल ही नहीं और शायद वह आपको रिजल्ट ना दे कि मेरा मेजर फोकस रहता है रिजल्ट में सिंपल सी बात है है मैंने लाखो लाख रुपे लिए तो मेरा फोकस रहेगा कुछ भी करके इनको रिजल्ट दो